भारत में आज हिंदी दिवस मनाया जा रहा है। अगर आंकड़ों के आधार पर बात करें तो अंग्रेजी, स्पेनिश और मंदारिन के बाद हिंदी दुनिया में चौथी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है। सिर्फ भारत ही नहीं, हिंदी बोलने और लिखने वाले लोग इस वक्त दुनिया के हर कोने में मिल जाएंगे। हालांकि हिंदी भाषियों का सबसे बड़ा जमावड़ा भारत में ही है, वह भी अधिकतर आबादी उत्तर भारत में ही बसी है। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि कौन से राज्य में कितने प्रतिशत भारतीय हिंदी भाषा का प्रयोग करते हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं कौन से राज्य में हिंदी भाषा भारतीयों की पहली भाषा है। सबसे पहले बात करते हैं उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में लगभग 95% वहाँ के रहने वाले निवासी की पहली भाषा है हिंदी। इसके बाद नंबर आता है कहीं राजस्थान का, जहाँ लगभग 90% लोग हिंदी को अपनी पहली भाषा मानते हैं, मातृभाषा मानते हैं। उत्तराखंड में लोग लगभग नब्बे प्रतिशत लोग, हिमाचल प्रदेश में करीब करीब छियासी प्रतिशत लोग, हरियाणा में लगभग 88 परसेंट, दिल्ली में 85 परसेंट, बिहार में करीब करीब 78 परसेंट लोग हिंदी को अपनी मातृभाषा मानते हैं। छत्तीसगढ़ में करीब करीब 83 परसेंट लोग, मध्य प्रदेश में करीब करीब 89 परसेंट लोग। तो आप देखेंगे कि उत्तर भारत में अधिकतर लोग हिंदी को अपनी मातृभाषा मानते हैं। वहीं जिस तरह से आप दक्षिण की तरफ जाएंगे तो दक्षिण में हिंदी बोलने वालों की जो प्रतिशत है वो कम होती जाती है। हालांकि कुछ पिछले कुछ दशकों में ये नंबर्स बढ़े हैं, ये प्रतिशत बढ़ी है, बट फिर भी उत्तर भारत के कंपैरिजन में दक्षिण भारत में आज भी हिंदी काफ़ी कम बोली जाती है। उत्तर भारत में भी अगर आप पंजाब की बात करें तो लगभग 10 प्रतिशत लोग ही हिंदी को अपनी मातृभाषा के रूप में मानते हैं और जम्मू कश्मीर में लगभग 20 से 21 प्रतिशत लोग। और कुछ अगर राज्यों की बात करें तो महाराष्ट्र में 12 फीसदी, पश्चिम बंगाल में सात फीसदी, गोवा में लगभग ग्यारह फीसदी, असम में सात फीसदी लोग हिंदी को अपनी पहली भाषा के तौर पर मानते हैं। लक्षद्वीप में केवल 0.2 फीसदी लोग हिंदी बोलते हैं, पुडुचेरी में 0.51 फीसदी, तमिलनाडु में करीब 0.5 फीसदी, केरल में 0.15 फीसदी। आप कह सकते हैं केरल में काफ़ी कम संख्या में और या तो ना के बराबर लोग हिंदी को अपनी प्रथम भाषा मानते हैं। इसके अलावा कर्नाटक में तीन फ़ीसदी, आंध्र प्रदेश में साढ़े तीन फ़ीसदी हिंदी को बोलचाल की भाषा के तौर तौर पर इस्तेमाल की जाती है। और पूर्वी राज्य, अगर उड़ीसा की बात करें तो लगभग तीन फ़ीसदी लोग हिंदी बोल पाते हैं। कुछ पूर्वोत्तर की राज्यों की बात करें तो सिक्किम में आठ फ़ीसदी, अरुणाचल में सात फ़ीसदी, नागालैंड में तीन फ़ीसदी और त्रिपुरा में दो फ़ीसदी लोग ही हिंदी बोलते हैं। इसके अलावा मिजोरम में ज़ीरो पॉइंट नाइन सेवन फ़ीसदी, मणिपुर में एक फ़ीसदी लोग ही हिंदी का इस्तेमाल करते तो ये है हिंदी जो कि आमतौर पर उत्तर भारत में अधिकतर लोग हिंदी को अपनी प्रथम भाषा मानते हैं और दक्षिण में बहुत कम लोग और पूर्वोत्तर में भी काफ़ी कम लोग हिंदी को अपनी भाषा मानते हैं। आपकी अपनी मातृभाषा क्या है, आप हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।